Good morning to my dear students. Myself Kuldeep Kaur. Now I am going to teach in uh, 8th class chapter number third Jaldhara chapter जो डॉक्टर निहारिका के द्वारा लिखा गया है। आज का जो चैप्टर है वो जल धरा अर्थात धरती दोनों ही पानी और जो धरती है दोनों आपस में वार्तालाप करते हुए इस चैप्टर में नज़र आते हैं, संवाद करते हुए नज़र आते हैं। दोनों ही अपनी विशेषताएँ बताते हैं और अंत में मानव द्वारा जो प्रकृति में छेड़छाड़ की जाती है उसकी ओर भी संकेत दिया जाता है। जल जो है शुरुआत के चैप्टर में अपनी विशेषताएँ बताते हुए कुछ काव्य पंक्तियाँ बोलते हैं तो धरा जो है उसका जवाब देती हुई कहती है कि अपनी प्रशंसा मत करो, तुम्हें तुम्हें पता है कि तुम्हें किसी भी बर्तन के बिना तुम रह नहीं सकते हो। तो जल कहता है कि हाँ ये मेरा स्वभाव है, मेरा बहन द्रव अवस्था भी मेरा स्वभाव है, ये लचीला स्वभाव है मेरा, लेकिन दो विशेषताएँ और भी हैं मेरी। एक ठोस अवस्था है जो बर्फ़ के रूप में, एक वाष्प अवस्था है। तो धरा कहती है कि हाँ मैं मानती हूँ कि ये तुम्हारी तीन अवस्थाएँ हैं, लेकिन तब तुम्हारा गौरव कहाँ चला जाता है जब समुद्र के रूप में मेरी चट्टानों पर आके जवारा भाटा के रूप में सिर पटकते हो। जवार तो जल कहता है कि हाँ ये तो तुम्हारा चंद्रमा और तुम्हारी परिक्रमा, चंद्रमा तुम्हारी परिक्रमा करता है, उसके कारण तुम दोनों में बीच आकर्षण पैदा होता है, जिसके कारण जो मेरा पानी है यानी कि तुम्हारी चट्टानों पर लगता है जिसे जवार कहते हैं, जब वो वापस आता है तो वो भाटा कहलाता है। तो लेकिन दोलन गति, ज्वार भाटे की दोलन गति का तो झरने के रूप में तीव्र गति का और नदी के रूप में धीमी गति का है। तो मैं शांत रूप में भी रहता हूँ कुएँ तालाब में। तो धरती कहती है कि मैंने ज्वार भाटे के रूप में मैंने तुम्हारा डुलमुल अर्थात डोलने वाला रूप भी देखा है, तो झरने के रूप में मैंने तुम्हारा उगर और नदी के रूप में मैंने तुम्हारा इस तरह से अलग शांत रूप भी देखा है। लेकिन पर्वत आकार जो चोटियां हो वो मेरी ही धरती की आकाश को चूमती है। सभी को ठोस अवस्थाओं को तुम्हारी बर्फ़ को भी है जो मैं ही आश्रय देती हूँ, सहारा देती हूँ, और नदियों के रूप में पहाड़ों से नीचे घाटियों खाइयों की सैर कराते मैदानी क्षेत्र में ले आती हूँ, अर्थात पानी को ले आती हूँ। तो मानव ने सभ्यता की ओर जब कदम बढ़ाया था तो वो मैदानी बाग में ही है। तो जल आगे से कहता है कि ये तुम क्यों भूल जाती हो कि जब आ, मानव जंगलों से निकलकर बाहर आया था, सबसे पहला उसने डेरा वहाँ पर ही डाला था जहाँ पर जल उपलब्ध था। तो बर्फ़ को तो तुमने पहाड़ों पहाड़ों पर संभाला है, वहाँ से पिघल कर झरने के और नदी के रूप में ही मैं ही आया हूँ। और धरा आगे से हंसकर कहती है जरा सोचो, अगर खाइयाँ घाटियाँ मैदानी भाग ना होते तो पानी नीचे कैसे होता। जल कहता है कि ये तो मैं गुरुत्वाकर्षण के कारण आया हूँ। गुरुत्वाकर्षण का मतलब धरती में ऐसी शक्ति जो कि हर एक वस्तु को धरती की तरफ खींचती है। धर धरा आगे से कहती है कि मेरे अलग अलग गुरुत्वाकर्षण ही तो मेरी शक्ति है, जिस तरह से मेरे अलग अलग नाम हैं, भूमि, धरती, वसुंधरा, इस अलग अलग नामों से पुकारते हैं।
तो जल का आगे से कहना होता है कि हरा भरा तो मैं ही बनाता हूँ, मैं बादल के रूप में बनकर जब मैं जगह जगह पर बारिश करता, वर्षा करता हूँ तो हरियाली ही तुम पर धरती पर फिरी आती है। तो धरा कहती है कि तुम्हारी इतनी कृपण शक्ति वह तब कहाँ गई होती है जब रेगिस्तान होता है, वहाँ पर तो तुम्हारी एक एक बूंद को तरस जाते हैं। तो लेकिन मेरे ही धीरज के कारण वहाँ पर वनस्पति उगती है, जीव जंतु आते हैं और मैं उनका आश्रयदाती बनकर उनका रेतीला रूप भी संवारती हूँ। वहाँ पर मैं मैं अलग अलग तरह की जो बहुमूल्य धातुएँ देती हूँ, यूरेनियम, तांबा, लोहा, इस तरह की अलग कई प्रकार की चट्टानें, चट्टानों, अनो अनगे अगणीय परतदार रूपांतकारी खनिज प्रचुरता अलग अलग तरह की जो है चट्टानें हैं। तो धरती अपनी विशेषता बताती है। जल कहता है कि ये बात भी सुनो कि जो तुम्हारी चट्टानें हैं उनके छोटे छोटे कोनों को समुंदर के जल तक तो मैं ही ले, समुंदर का तक तो मैं ही लेकर जाता हूँ। जब उनकी परत दर जम जम जाती है, उसके बीच में वनस्पति और जीव जंतु आते हैं, उन्हीं से तो कोला, हीरा और खनिज बनते हैं। उन का, काला का सोना कहे जाने वाला तेल भी तो मेरे अंदर ही पाया जाता है। मोतियों को क्यों तुम भूल जाती हो? और उसी तरह से तुम्हारा हिस्सा केवल पच्चीस परसेंट है और मेरा पचहत्तर परसेंट। तो धरती आगे से कहती है कि तुम्हारे पचहत्तर परसेंट में सिर्फ एक परसेंट ही पीने योग्य पानी है और फिर वर्षा के रूप में बरसकर तुम ही, मैं मानती हूँ कि मेरी गोद हरी भरी करते हो। बहुत से जल जीव जलीय वनस्पति पलते बढ़ते हैं। प्रदूषित जल की मात्रा आजकल लगातार बढ़ती जा रही है, उसके बारे में तुमने क्या सोचा है? तो जल आगे से कहता है कि तुम ठीक कहती हो धरा, जल को देख मैं क्रोध से जरूर भर उठता हूँ, इसलिए कभी बाढ़ के रूप में चपेट में ले लेता हूँ तो कभी सुनामी और तूफानों के द्वारा तबाही मचा देता हूँ। और आगे से धरती कहती है कि प्रकृति से की जा रही छेड़ से छेड़छाड़ से मुझे गुस्सा आता है, मुझे बहुत क्रोध आता है। ज्वालामुखी में रूप में फटकर अपने अंदर जो लावा है उसे उड़ेर लेती हूँ और चट्टानों का जो अगन्य रूप है देती हूँ और गुस्से में कांपने लगती हूँ तो भूकंप के रूप में हिलती हूँ, कभी बहुत कभी कभी बहुत विनाशकारी हो जाता है। तो जल आगे से कहता है इस तरह करके क्रोध में आकर हम अपना ही दोनों एक दूसरे का नुकसान करते हैं। अपने किए हुए नुकसान का हम किस पर दोष लगाएंगे? धरा कहती है कि इसका सबसे जो धरती कहती है दोषी मानव है, उसने अंधाधुंध वृक्षों की कटाई करके इस तरह के विस्फोट बनाए, बांधों ने मेरे आंचल में करोड़ों पैबंद लगा दिए हैं, तो उसका अंत हमें ही भुगतना पड़ रहा है। लेकिन इतना नहीं उसे पता कि इसका परिणाम जो होगा बहुत बुरा होगा और इस पर उसी को भी भुगतना पड़ेगा। जल आगे से कहता है कि तुम ठीक कहती हो, आज का जो मानव है विकास की दौड़ में इतना अंधा हो गया है कि वह द्वारा किया जा रहे नुकसान को भी नहीं देख पा रहा, कब जागेगा मानव? तो इस तरह दोनों अंत में बोलते हैं, सो मेरे प्यारे बच्चों, अपनी धरती की और जल की दोनों ही सुरक्षा करना मनुष्य का प्रथम कर्तव्य है। Thanks and have a nice day.